आज हम बात करेंगे आप IGNOU में अपना Profile कैसे देख सकते हैं, वो भी दो तरीके से। तो इसके बारे में डिटेल में जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिए और अगर आप IGNOU के स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि IGNOU से रिलेटेड सभी जानकारी आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। जब IGNOU में आप एडमिशन लेते हैं तो ये जो एडमिशन का पोर्टल बनाया गया है, यहाँ से आपको एडमिशन ऑनलाइन लेना होता है ओडीएल प्रोग्राम के लिए और ऑनलाइन प्रोग्राम के लिए। तो यहाँ पर क्या होता है कि सिर्फ आपका एडमिशन का डिटेल्स ही रहता है और यहाँ से आप अपना आईडी कार्ड, एडमिशन का एप्लीकेशन फॉर्म और पेमेंट स्लिप डाउनलोड कर सकते हैं। और जब आपका एडमिशन कंफर्म हो जाता है तो इस पोर्टल का काम खत्म हो जाता है। यहाँ से अब आपका कोई भी काम नहीं होने वाला है, बल्कि आपका जो सभी काम है वो दूसरे पोर्टल से होगा, जिसके लिए आपको अपना एक Profile क्रिएट करना होगा। अब बात करते हैं कि आप अपना Profile कैसे बना सकते हैं। तो Profile बनाने के लिए आपको हमारे वेबसाइट पर आना होगा, इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा स्टूडेंट पोर्टल, इस पर आप क्लिक करेंगे, ये पेज ओपन हो जाएगा। अगर यहाँ पर आपका अकाउंट बना हुआ है, देखिए जब आप IGNOU में एडमिशन लेते हैं तो यहाँ पर भी आपको यूजर नेम और पासवर्ड बनाना होता है, जो कि सिर्फ इस पोर्टल पर ही वर्क करता है। इस वाले पोर्टल पर आपको दूसरा पासवर्ड सेट करना होता है, यानी कि यहाँ पर आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करना होता है, जिसके लिए आप यहाँ न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आ जाएगा स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन फॉर्म और यहाँ पर आप क्लिक करके आपका जो भी प्रोग्राम कोड है वो आप सेलेक्ट करेंगे इस तरीके से, और जो आपका IGNOU में रजिस्टर नाम है वो आप यहाँ पर डालेंगे, इनरोलमेंट नंबर यहाँ पर डालेंगे, वेरिफिकेशन कोड जैसा यहाँ पर लिखा हुआ यहाँ पर लिखेंगे, सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपका जो भी रजिस्टर मोबाइल नंबर है और ईमेल आईडी है दोनों पर एक ओटीपी जाएगा। दोनों में से कोई भी ओटीपी आप यहाँ पर डालेंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर आपको पासवर्ड सेट करना होगा। पासवर्ड आप कोई भी बना सकते हैं, जो पासवर्ड आप यहाँ पर डालेंगे सेम वही पासवर्ड आपको यहाँ पर डालना होगा। फिर आप सबमिट पर क्लिक करेंगे, फिर ऐसा पेज आ जाएगा जहां पर आपको बताया जाता है you can log in now, यानी कि आपका अकाउंट बन चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, जो आपका इनरोलमेंट नंबर है वो आप यहाँ पर डालेंगे, जो पासवर्ड आपने बनाया है वो आप यहाँ पर डालेंगे, वेरिफिकेशन कोड जैसा यहाँ पर लिखा हुआ यहाँ पर लिखेंगे और लॉगिन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपका अकाउंट लॉगिन हो जाएगा और सबसे पहले ही यहाँ पर आपको बताया जाता है ABC account के बारे में। अगर इसके बारे में आप नहीं जानते हैं ये अकाउंट आप कैसे बना सकते हैं, इससे क्या फायदा होगा, तो उसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं, इसमें मैंने डिटेल में बता रखा है। फिर यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन दिए जाते हैं। यहाँ पर आपको पहले मिल जाएगा माई सर्टिफिकेट्स, और IGNOU से आप जितने भी प्रोग्राम कंप्लीट कर लेते हैं तो उसका जो सर्टिफिकेट है वो यहाँ पर दिया जाता है। यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा सर्विसेज का ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करेंगे तो IGNOU के तरफ से जितने भी सर्विसेज दिए जाते हैं वो यहीं पर आपको मिलते हैं। जैसे कि एडमिशन के बाद अगर आपको स्टडी सेंटर चेंज करना हो तो आप यहाँ से ऑनलाइन चेंज कर सकते हैं, रीजनल सेंटर चेंज करना हो तो वो भी आप यहीं से चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा क्या है कि अगर आपको ABC Account बनाना है तो यहीं से बन जाएगा। आईडी कार्ड अगर आपको डाउनलोड करना है तो यहीं से डाउनलोड हो जाएगा। IGNOU में जो आपका रजिस्टर एड्रेस है अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो वो भी यहीं से चेंज हो जाएगा। इसके अलावा जब आप IGNOU में रजिस्ट्रेशन करवाते हैं यानी कि री रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो उसका डिटेल्स यहीं पर रहता है, तो यहाँ से आप जो री रजिस्ट्रेशन का एप्लीकेशन फॉर्म है इसे भी डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर आपका जो भी प्रोग्राम रहता है वो आपको बताया जाता है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके पास जितने भी सब्जेक्ट रहते हैं फर्स्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में, तो उन सभी को यहाँ पर दिखाया जाता है कि आपने क्या क्या सब्जेक्ट लिया है, वो कितने क्रेडिट का है, कौन से सेशन में आपने एडमिशन लिया है, कौन से सेशन में आपने री रजिस्ट्रेशन करवाया है, तो वो सभी डिटेल्स यहाँ पर आपको बताया जाता है। फिर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा Profile, इस पर आप क्लिक करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर आपका एक सुंदर सा फोटो आ जाता है जो आपने एडमिशन के वक्त दिया था। और अच्छी बात यह है कि यहाँ से आप इस फोटो को कभी चेंज भी नहीं करवा सकते हैं। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर आ जाता है और यहाँ पर आपका ईमेल आईडी आ जाता है। और फिर यहाँ पर आपका पर्सनल डिटेल्स आ जाता है, जैसे कि डेट ऑफ बर्थ हो गया, आपका कैटेगरी हो गया, मोबाइल नंबर हो गया, ईमेल आईडी हो गया, आपका पूरा नाम हो गया। और यहाँ पर आपका आ जाता है कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस, जिसे आप ऑनलाइन चेंज भी करवा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान इतना रखना है कि जब आप एडमिशन लेते हैं तो इस पोर्टल से आप यानी कि एडमिशन पोर्टल से सिर्फ एडमिशन करवा सकते हैं, बाकी का जो काम है वो आपका होता है स्टूडेंट पोर्टल से। और स्टूडेंट पोर्टल पर अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं वो मैंने आपको बता दिया है। बाकी का जो सर्विसेज है यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो जितने भी सर्विसेज रहते हैं, जैसे कि एग्जाम फॉर्म भी आप यहीं से फिलअप कर सकते हैं, असाइनमेंट का क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना हो तो वो भी आप यहीं से कर सकते हैं, यानी कि सारा काम आपका यहीं से होता है। प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर भी आप यहीं से डाउनलोड कर पाएंगे। जितने भी काम है वो अब आपका स्टूडेंट पोर्टल से होता है। तो ऐसे जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने IGNOU में न्यू एडमिशन लिया है तो वो सभी यहाँ पर अपना अकाउंट बना सकते हैं और जितने भी सर्विसेज दिए जाते हैं उन सभी का आप लाभ उठा सकते हैं। और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपने अकाउंट को लॉग आउट कर सकते हैं। इसके अलावा एक और पोर्टल है जहाँ से आप अपना डिटेल्स को वेरीफाई कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, हमारे वेबसाइट पर आ जाना है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा स्टूडेंट मैनेजमेंट पोर्टल, इस पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर इनरोलमेंट नंबर डालेंगे, यहाँ पर प्रोग्राम कोड सेलेक्ट करेंगे, वेरिफिकेशन कोड जैसा यहाँ पर लिखा हुआ है यहाँ पर लिखेंगे, सबमिट पर क्लिक करेंगे तो ये पेज ओपन हो जाएगा जहाँ पर आपका सभी डिटेल्स लिखा हुआ रहता है। यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा, आपका प्रोग्राम कौन से मीडियम में है यहाँ पर आपको बताया जाता है, प्रोग्राम कोड आ जाएगा, इनरोलमेंट नंबर आ जाएगा, आपने एडमिशन कौन से ईयर में लिया है वो आपको यहाँ पर बताया जाता है और आपका एडमिशन कब तक वैलिड है यहाँ पर बताया जाता है। तो यहाँ पर भी आपका सभी डिटेल्स रहता है। जो भी डिटेल्स यहाँ पर दिए जाते हैं इनमें से कुछ चीजों को हाइड करके दिया जाता है सिक्योरिटी के लिए। तो जो भी आपका डिटेल्स है जैसे कि फादर नेम हो गया, मदर नेम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, एड्रेस हो गया, मोबाइल नंबर हो गया, ईमेल आईडी हो गया, इन सब चीजों को आप अच्छे से चेक कर लीजिए। नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको सब्जेक्ट के बारे में भी बताया जाता है कि आपने कौन कौन सा सब्जेक्ट लिया है।
अगर इनमें से कोई भी डिटेल्स आपका यहाँ पर गलत अपडेट किया गया है तो ये चीज़ें सही करवाने के लिए आपका जो भी रीजनल सेंटर है, रीजनल सेंटर पर आपको जाना होगा। वहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करके सबमिट करना होगा। फिर जो आपका डिटेल्स है, जो भी गलत चीज़ें यहाँ पर अपडेट हुआ है उसे सही कर दिया जाएगा। और यहाँ पर एक बात और इम्पोर्टेंट है कि यहाँ पर मान लीजिए कि अगर कुछ भी चीज़ें गलत अपडेट हो जाता है, अगर ये गलती IGNOU के तरफ से हुआ है और इसको आप सही करवाने जाते हैं तो इसका आपको कोई भी पैसा नहीं देना होगा, लेकिन वहां पर आपको प्रूफ करना होगा कि ये जो गलती है वो IGNOU के तरफ से हुआ है। तो इस तरीके से आप IGNOU में अपना Profile देख सकते हैं और Profile को बना सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक नीचे दिया हुआ है। साथ ही में आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।